हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुसके में हम उप्चार नुसके चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उप्चार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें इन महीनों में जन्मी महिलाएं होती हैं धन्वान जोतिश आसर के द्वारा व्यक्ति के जीवन से जुड़े कई एहम पहलों के बारे में जाना जा सकता है आज हम बात करेंगे कौन से महीने में जन्म लेने वाली महिलाएं भागिशाली होती हैं वैसे तो हर महा की अपनी एक खास बात है लेकिन कहा जाता है कि कुछ ऐसे महीने भी हैं जिन में जन्म लेने वाली दर्किया न सिर्फ भागिशाली होती हैं तो चलिए जानते हैं कौन से महीने में जन्मी महिलाएं अत्यदिक धन्मान वह भागिशाली होती हैं जन्वरी के महिने में जन्वी इस्त्रिया जोतिश अनुसर जिन लड़कियों का जन्वरी के महिने में होता है वह बहुत ही भावगिशाली होती है इस महिने जन्वी इस्त्रियों को समाज में मान पतिष्ठा मिलती है और ये अपने भाग्य और कर्म से अच्छा धनलाब करती हैं पैसों की इन्हें कभी कमी नहीं रहती फरवरी महामें जन्मी इस्त्रियां फरवरी महामें जन्मी इस्त्रियों का जन्म होता है वह भी बेहत भाग्यशाली मानी गई हैं दिखने में ये महिलाएं काफी आकशक होती हैं, इस महीने जन्मी महिलाएं बहुत महनती होती हैं, इन्हें जीवन में धनकी कभी कोई कमी नहीं होती, अपने भागे से ये आराम दायक जीवन जीती हैं. मार्च के महिले में जन्मी महिलाएं, जोतिशनुसाब जन्मी महिलाओं का जन्म मार्च के महिले में होता है, ऐसी इस्त्रियां सुन्दरने नक्षवाली और अट्रेक्टिव होती हैं, किसी भी मामले में ये निर्णे सोच विचार कर लेती हैं, कहा जाता है कि इस महिले जन्म महिलाओं के जीवन में धन्योग बहुत प्रभल होते हैं और ये भाग विशाली और धन्मान होती हैं अप्रेल के महिने में जन्मी महिलाएं अप्रेल के महिने में जन्मी इस्रियां स्रेश्ट वा कोमल रिदय की होती हैं इनके मन में किसी तरह का कोई बैर नहीं होता दिखने में बेहत सुन्दर ऐसी महिलाओं का भाग्य बहुत अच्छा होता है और साथ ही ये लाइफ में अच्छा धनर जित करती हैं माई महा में जन्मी इस्रियान महिने जीने वाली होती हैं इनका हुर्दय कोमल होता है कहा जाता है कि इस महीने जन्मी महिलाएं भागिशाली और धन्वान होती हैं ये परिवार चलाने वाली होती हैं जीवन में हमेशा खुश रहती हैं और सच का सांद देती हैं सितंबर महा में जन्मी इस्त्रियां जोतिस अनुसार सितंबर के महीने जन्मी इस्त्रियां धन्मान, गुडवान और साफ मनकी होती हैं ये सुखी जीवन जीने वाली होती है इस महीने जन्मी इस्त्रियों को सौभा गिशाली माना जाता है क्योंकि इन्हें जीवन का लगबग हर सुक प्राप्त होता है ये परिश्रम करने से कभी नहीं घबराती जिस कारण भी ये धन्मान होती है दिसंबर महा में जन्मी इस्त्रियां दिसंबर के महिने में जन्मी इस्त्रियां सच बोलने वाली और मन की साफ होती है ये काफ़े बुद्धिमान और सौभागिवान होती है इस महीने जन्मी महिलाएं धन्जोरने में माहिर होती है अपनी फैमली के लिए या हमेशा ही ढाल बनकर खड़ी रहती है दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सबी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उपचान उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूलें